Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए क्रोशेट तोरण का एक नया डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे देखो मैंने दो कलर का इस्तेमाल किया है और ये बटरफ्लाई इधर लगाए हैं मैंने यहाँ पे, और नीचे इस तरह से लटकन लगा के लिए है। और यहाँ पे मैंने पॉपकॉर्न स्टिच का डिज़ाइन बनाया है और यहाँ पे डबल क्रोशेट है। और ये जो बटरफ्लाई है जो मैंने बनाया है उसका वीडियो मेरे चैनल पे है, तो आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। तो फ्रेंड, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलना। इससे क्या होगा, मेरे जो भी नए नए वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो फ्रेंड, चलो डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे अब हम पहले रेड कलर लेंगे और बीस चेन बना के लेंगे। इस तरह से सिंपल नॉट लगाएंगे, उसमें सुई को लेके हम चेन बनाएंगे। One two three four five six. तो फ्रेंड, यहाँ पे मैंने बीस चेन बना के लिया। उसके बाद हम यहाँ पे जो बीस नंबर का चेन है उसके ऊपर एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। बीस चेन के ऊपर हमें बीस डबल क्रोशेट बना के लेने हैं। एक एक डबल क्रोशेट के ऊपर, एक एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशेट। तो यहाँ पे बीस नंबर का ये जो है पहला डबल क्रोशेट हो गया। उसके बाद आगे का दो नंबर का, उसके बाद ये तीन नंबर का। तो इसी तरह से हम लास्ट तक पूरा यहाँ तक लास्ट तक इस यहाँ पे डबल क्रोशेट बना के लेंगे। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे देखो मैंने इस राउंड को पूरा किया, हमारा एक लाइन हो गया। उसके बाद फिर से हम थ्री चेन बनाएंगे, टर्न करेंगे, जो हमने लाइन बनाई थी उसे हम उल्टा करेंगे और आगे हर एक डबल क्रोशेट के ऊपर एक एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो इसी तरह से जिस तरह से हमने पहला लाइन बनाया वैसा ही हमें दूसरा भी लाइन बनाना है। तो इसी तरह से हमें दस लाइन बना के लेनी है इस तरह से डबल क्रोशेट की।
और उसके बाद हम धागे का कलर चेंज करेंगे। तो यहाँ पे उसके बाद मैं येलो कलर लूँगी और येलो कलर के हम डबल क्रोशेट के सेम ऐसे ही चार लाइन बनाएंगे। इसी तरह से कोई चेन, कोई डबल क्रोशेट छोड़ना नहीं, कोई चेन छोड़ना नहीं, सीधा पूरा इसी तरह से डबल क्रोशेट का लाइन बना के लेना है। तो इसी तरह से रेड कलर के दस और येलो कलर के मैंने चार लाइन बनाई है। सेम येलो कलर की हमें ऐसे ही बनानी है। तो मैं आपको पूरा बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने दस लाइन बना के ली रेड कलर की और आगे फोर लाइन मैंने यहाँ पे येलो कलर की बनाई। तो इसी तरह से हम आगे हमारे पट्टी के साइज़ का इस ये डिज़ाइन बनाएंगे। तो मैं आपको पूरा बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड अब हम इस जो हमने डबल क्रोशेट का ये जो पट्टी बनाई है उसे हम इस पट्टी पे, तोरण पट्टी पे ज्वाइन करेंगे। तो इसे इस तरह से हम इसे धागे से ज्वाइन करेंगे। तो पट्टी को हम इस तरह से उल्टा रखेंगे और जो हमने यहाँ पे ये जो नीचे का पट्टी बना के लिया है उसे भी हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे इसे ज्वाइन करके लेंगे। तो यहाँ पे मैंने रेड कलर का ही धागा लिया है। तो आप इसे कैसे भी रखो, ये सीधा उल्टा ये सही होगा। तो यहाँ पे हम इसे ज्वाइन करके लेंगे, Simple Crochet बना के लेंगे हम यहाँ पे। बस हमें तोरण पट्टी को उल्टा रख के इसे ज्वाइन करके लेना है। तो इस तरह से धागे को लेके हम हर एक जो यहाँ पे हुक है, चेन है, उसके ऊपर हम इसको ज्वाइन करके लेंगे इस तरह से। तो देखो यहाँ पे हर एक चेन है, उन दोनों को हमें नीचे की पट्टी की और तोरण पट्टी की मिला के हमें इसे इस तरह से Simple Crochet बना के लेना है। तो हमारा डिज़ाइन खुलेगा नहीं।
ये तोरण पट्टी का और ये नीचे का, इसे इन दोनों को मिला के हमें यहाँ पे ज्वाइन करना है Simple crochet से। तो इस तरह से मैं आपको पूरा बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने ज्वाइन करके लिया है। उसके बाद अब हम इसके ऊपर बटरफ्लाई लगाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे इस तरह से बटरफ्लाई बना के लिए है। इसका वीडियो मेरे चैनल पे है, जाके आप दे सक देख सकते हो, सॉरी। तो इस तरह से यहाँ पे हम बटरफ्लाई को सुई धागे से ज्वाइन करेंगे। तो जो रेड कलर की पट्टी है, यहाँ पे जो रेड कलर का डबल क्रोशेट मैंने बनाया है, जो बीस लाइन का है, उसके ऊपर हम ऐसे बटरफ्लाई को ज्वाइन करेंगे। तो हर एक जो मैंने यहाँ पे रेड कलर का ब्लॉक बनाया है उसके ऊपर हम बटरफ्लाई ज्वाइन करके लेंगे इस तरह से रख के। उसके बाद यहाँ पे हम नीचे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखो यहाँ पे मैंने बना के लिया है, इसे हम कैसे बनाएंगे वो बताती हूँ। तो उससे पहले हम यहाँ पे सारे बटरफ्लाई ज्वाइन करके लेंगे। तो फ्रेंड देखो इस तरह से हम यहाँ पे मैंने सुई के ऊपर रेड कलर का धागा लिया है और इस तरह से हम नीचे से सुई को ऊपर लेंगे और यहाँ पे इस तरह से इसे ज्वाइन करके लेंगे। इस तरह से। तो इस तरह से हम सारे बटरफ्लाई को ज्वाइन करेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने सारे बटरफ्लाई को यहाँ पे तो तोरण पे ज्वाइन करके लिया है। तो अब हम नीचे जो रेड कलर का मैंने यहाँ पे पॉपकॉर्न स्टिच का डिज़ाइन बनाया है वो बताती हूँ हमने किस तरह से बना के लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो ब्लॉक बना के लिए है, आगे का मैं आपको दिखाती हूँ। तो उसके लिए हम रेड कलर लेंगे।
और सुई को लेके यहाँ से यहाँ से हम जो रेड कलर का डबल क्रोशेट है वहाँ से इसे जॉइन करके धागे को हम आगे शुरू करेंगे डिज़ाइन को। तो इस तरह से हम जॉइन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे थ्री चेन बनाएंगे और यहाँ से पहला पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे। तो इसके लिए हम इस तरह से one two three four, four बार धागे को लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक पॉपकॉर्न स्टिच बना के आगे हम टू चेन बनाएंगे। वन टू, टू चेन बना के नीचे का एक जो डबल क्रोशेट है उसे छोड़ के आगे जो डबल क्रोशेट है उसके ऊपर फिर से एक popcorn stitch, two three four, इस तरह से। उसके बाद फिर से वन टू, टू चेन। तो यहाँ पे देखो मैंने इस तरह से ही बनाया है। यहाँ पे जो डबल क्रोशेट है उसे छोड़ देना है, आगे का जो डबल क्रोशेट है उसके ऊपर एक पॉपकॉर्न स्टिच, फोर, उसके बाद टू चेन टू और आगे का एक डबल क्रोशेट छोड़ के उसे आगे के डबल क्रोशेट के ऊपर वन टू थ्री फोर। उसके बाद यहाँ पे फिर से टू चेन और इस डबल क्रोशेट को छोड़ के लास्ट के डबल क्रोशेट के ऊपर वन टू थ्री फोर।
इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे इसे टर्न करना है और यहाँ से वन टू, जो हमने टू चेन बनाई थी अभी उसके ऊपर थ्री फोर, तो इस तरह से इसे यहाँ पे एक पॉपकॉर्न स्टिच हो जाएगा। अभी हमने नीचे फाइव बनाए पॉपकॉर्न स्टिच, तो ऊपर हम फोर बनाएंगे। तो यहाँ पे एक बन गया, उसके बाद टू चेन और यहाँ पे आगे जो गैप है उसके ऊपर एक पॉपकॉर्न स्टिच, उसके बाद यहाँ पे टू पॉपकॉर्न स्टिच बन गए, टू चेन और यहाँ पे जो गैप है आगे का उसके ऊपर एक, थ्री हो गए। उसके बाद वन टू चेन, उसके बाद आगे जो टू चेन का गैप है उसके ऊपर एक, वन टू फोर। तो इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे इसे इस तरह से टर्न करना है और आगे थ्री पॉपकॉर्न स्टिच बनानी है। तो यहाँ पे थ्री गैप आ गए, उसके ऊपर एक एक पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे हम। पहला हो गया, फिर से टू चेन, फिर से आगे जो गैप है उसके ऊपर एक popcorn stitch, one two three four. उसके बाद फिर से टू चेन और आगे का जो गैप है उसके ऊपर एक पॉपकॉर्न स्टिच। तो यहाँ पे थ्री हो गए। उसके बाद टू गैप आ जाएंगे तो हम टू पॉपकॉर्न स्टिच बना के लेंगे। तो देखो यहाँ पे टू गैप हो गए, उसके बाद वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे एक पॉपकॉर्न स्टिच हो गया। उसके बाद फिर से टू चेन और फिर से वन टू थ्री फोर, यहाँ पे एक पॉपकॉर्न स्टिच हो गया। तो यहाँ पे टू हो गए, उसके बाद वन, तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन ये कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड इसी तरह से हम जो हमने रेड कलर के ब्लॉक बनाए हैं बी, बीस लाइन के, उसके ऊपर हम इस तरह से डिज़ाइन को पॉपकॉर्न स्टिच की बना के लेंगे। तो मैं आपको पूरा तोरण का डिज़ाइन बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। जो लटकन थे वो भी मैंने लगा के लिए है और जो बटरफ्लाई है वो भी मैंने लगा के इस डिज़ाइन को पूरा किया है। तो फ्रेंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलना। तो इससे क्या मेरे जो भी नए नए वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो थैंक यू सो मच, आपने मेरा पूरा वीडियो देखा।